आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट्स, हमें यहाँ एक प्रश्न दे रखा है कि एक परमाणुवीय आदर्श गैस प्रथम अवस्था में दाब P1 बराबर 20 atm और आयतन V1 बराबर 1500 सेंटीमीटर क्यूब है। इसको द्वितीय अवस्था दाब P2 बराबर एक दशमलव पाँच गुणा P1 और आयतन V2, यहाँ पे कितना आएगा बच्चों, आयतन V2 बराबर दो गुणा V1 है, यानी टू वी वन है तक ले जाया जाता है। तो प्रथम अवस्था से द्वितीय अवस्था तक आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन कितना होगा, हमें ये ज्ञात करना है। तो आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन अगर डेल्टा यू से लिखूं मैं, तो डेल्टा यू का मेरे को क्या करना है, मान ज्ञात करना है इस प्रश्न में। ये है हमारा पहला विकल्प, ये है हमारा दूसरा विकल्प, ये है हमारा तीसरा विकल्प और ये है हमारा चौथा विकल्प। ठीक है बच्चों, अब मैं क्या करूंगा कि मेरे को डेल्टा यू का मान ज्ञात करना है, तो मैं कैसे ज्ञात करूंगा, तो मैं जानता हूं कि डेल्टा यू बराबर क्या होता है मेरा, एन गुणा सी वी गुणा डेल्टा टी। ठीक है, N C V delta T, N होता है मोलों की संख्या, सी वी होगी नियत आयतन पर विशिष्ट ऊष्मा, और डेल्टा टी मेरा क्या हो जाएगा, तापांतर। ठीक है, डेल्टा टी क्या हो जाएगा मेरा, तापांतर। अब इनमें से तो मेरे को कुछ भी नहीं दे रखा प्रश्न में, तो मैं कैसे ज्ञात करूं। तो सीवी का मान मैं जानता हूं कि सीवी बराबर क्या होता है, एक परमाणविक गैस के लिए जो सीवी होता है, सीवी बराबर होता है तीन बटे दो आर के बराबर। आर क्या है यहाँ पे, गैस नियतांक। सीवी बराबर किसका है, तीन बटाए दो आर के बराबर है। ठीक है बच्चों, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ इसको, तो डेल्टा यू बराबर मेरा क्या हो जाएगा, सीवी की जगह मैं तीन बटा दो लिखूंगा, तो ये हो जाएगा तीन बटे दो एन गुणा आर गुणा डेल्टा टी। ठीक है बच्चों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण समीकरण है, इसी समीकरण से हम प्रश्न को हल करेंगे। ठीक है बच्चों, अब हमें प्रश्न में दे रखा है कि आदर्श गैस है, तो आदर्श गैस है तो उसके नियम का पालन करेगी, तो P one we one बराबर क्या हो जाएगा हमारा एन आर टी वन। ठीक है, पी आयतन, पी पी दाब, वी आयतन, एन क्या है मोलों की संख्या, आर क्या है गैस नियतांक, एन और आर नियत रहेंगे, बाकी ये राशियां बदलती रहेगी। तो इसी तरह से पी टू वी टू, यानी एक स्थिति से दूसरी स्थिति तक लेके जाते हो, तो एन आर टी टू मान लेते हैं दूसरी स्थिति में ताप कितना है टी टू। तो अब मैं इन इस समीकरण में से इसको मैं दे देता हूँ समीकरण नंबर दो और इसको मैं दे देता हूँ समीकरण नंबर तीन। ठीक है बच्चों, अब मैं क्या करूंगा, समीकरण नंबर तीन में से समीकरण नंबर दो को घटाऊंगा, तो P two V two minus P one V one बराबर क्या, एन आर दोनों नियत है, और T two minus T one, ठीक है, T two minus T one. अब T two minus T one को मैं क्या लिख सकता हूँ, N R डेल्टा टी लिख सकता हूँ, ठीक है बच्चों। अब देखो मैं क्या करूँगा, इसको एन आर डेल्टा टी तो मेरे पास में आ गया, ठीक है। अब मैं इसके आगे अगर मैं तीन बटा दो कर लेता हूँ गुणा, तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे भी तीन बटे दो से गुणा करना पड़ेगा और यहाँ पे भी मेरे को क्या करना पड़ेगा, तीन बटे दो से गुणा करना पड़ेगा। तो देखो ये वाली समीकरण किसके बराबर हो जाएगी, डेल्टा यू के बराबर, यानी मैं क्या करूँगा, डेल्टा यू बराबर मेरा क्या हो जाएगा, ठीक है, डेल्टा यू बराबर हो जाएगा तीन बटे दो, ठीक है, P two V two minus P one V one, ठीक है। अगर मैं ये डेल्टा इसकी जगह ये लिख दूंगा ना, ठीक है, तो ये डेल्टा यू के बराबर हो जाएगा समीकरण एक से और इससे, ठीक है। तो अब देखो बस सारी राशियां आ गई मेरे पास में, डेल्टा यू का मान मैं निकाल लूंगा। तो डेल्टा यू बराबर तीन बटे वे दो, ठीक है। अब P2 का जो मान दे रखा है वो कितना है, एक दशमलव पाँच गुणा P1 है, तो एक दशमलव पाँच गुणा P, ठीक है। तो यहाँ से मेरे पास में ये कितना आ जाएगा, तीस atm, ठीक है। और आयतन V2, V2 बराबर क्या है, टू वी वन है। V1 का मान कितना दे रखा है, पंद्रह सौ सेंटीमीटर क्यूब, तो दो गुणा पंद्रह सौ सेंटीमीटर क्यूब। तो अगर मैं इसको बदलूंगा तो ये कितने में हो जाएगा, तीन लीटर में, ठीक है, तीन लीटर में परिवर्तित हो जाएगा, ठीक है बच्चों। और इसी तरह से V1 बराबर कितना हो जाएगा मेरा, एक दशमलव पाँच लीटर, ठीक है बच्चों, एक दशमलव पाँच लीटर। और P1 बराबर मेरा कितना हो जाएगा, बीस ATM, ठीक है बच्चों। अब मैं यहाँ पे मान रख दूंगा, P2 का मान कितना है, तीस ATM गुणा तीन लीटर माइनस, ठीक है, और बीस ATM गुणा एक दशमलव पाँच लीटर, एक दशमलव पाँच लीटर, ठीक है। एक दशमलव पाँच को थोड़ा ढंग से लिख लेते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बीस गुणा एक दशमलव पाँच लीटर, ठीक है बच्चों। अब यहाँ ध्यान से देखो तो तीन बटे दो आ जाएगा यहाँ से, ठीक है, आगे, और तीस को इससे गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, नब्बे माइनस, ठीक है बच्चों, बीस को इससे करना गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, तीस आ जाएगा बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पे ये कितना आ जाएगा, तीन बटे हुए दो गुणा साठ, ठीक है। तो यहाँ से मेरे पास में कितना आ जाएगा, तीस, तो तीस इंटू तीन ये कितना हो जाएगा, नब्बे ATM लीटर, ठीक है बच्चों। अब ATM लीटर में आया है और हमें जो उत्तर दे रखा है प्रश्न के अंदर वो किसके अंदर दे रखा है, जूल में ले रखा है। तो जूल में परिवर्तित करने के लिए हम क्या करेंगे, ATM लीटर में जो आया है ATM लीटर, ठीक है बच्चों, जो उत्तर हमारा ATM लीटर में आया है इसको मैं सौ से गुणा करूंगा तो ये किस में बदल जाएगा, जूल में बदल जाएगा। तो नब्बे गुणा सौ।
ठीक है, तो यहाँ से मेरे पास में जो डेल्टा यू बराबर आ जाएगा नौ हजार जूल, ठीक है, नौ हजार जूल, और इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, नौ किलो जूल भी लिख सकता हूँ। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से हमारे पास में जो डेल्टा यू यानी आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन आया है वो कितना आया है, नौ हजार जूल, जो हमें विकल्प नंबर चार में दे रखा है। तो इस प्रश्न का ये सही उत्तर है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।